नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की इसोग्रेस डी कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है Isogris Decapsule को कैसे लेना चाहिए और Isogris Decapsule की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं Isogris Decapsule पेट में उत्पन होने वाले acid की मात्रा को कम करता है इसोग्रिस जी कैपसूल का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर इसोग्रिस जी कैपसूल का उपयोग किया जाता है जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन side effects को रोपने के लिए भी आपका डॉक्तर इसोग्रस D capsule को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादातर अंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए अंटिबायोटिक दवाओं की वज़े से ये side effects ना हो, इसलिए आपका डॉक्तर इसोग्रस D capsule को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है इसके अलावा इसोग्रस D capsule का उपयोग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger Ellison syndrome को treat करने के लिए भी किया जाता है Jolinger Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है इसोग्रस D एक brand name है, इसोग्रस D capsule के अंदर दो दवाओं का combination होता है इसोग्रस D capsule के अंदर salt composition इसो में prajol और domperidone होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की इसोग्रस D capsule की वज़़ से क्या side effects हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में इसोग्रिस डी कैपसूल की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में इसोग्रिस डी कैपसूल की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे पेट में दर्ध, पेट से गैस निकलना, मुं में सूखापन, सिरदर्ध, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा इसोग्रेस डी कैपसूल की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है। लंबे समय तक इसोग्रेस D-Capsule का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक इसोग्रेस D-Capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B 12, कैल्शियम, आईरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना इसोग्रेस D-Capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से इसोग्रेस D-Capsule को ले रहे हैं, तो आपको कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की इसोग्रस डी कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर इसोग्रस डी कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। इसोग्रेस डी कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। इसोग्रेस डी कैपसूल की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको इसोग्रेस डी कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को इसोग्रेस डी कैपसूल को नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका इसोग्रेस डी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। कर दो कर दो कि एंगर आपका प्रश्न हमें।